गूड मॉर्निंग बच्चो, क्लास 3, विशय हिंदी, डेट 29 जुलाई बच्चो, आप लोग कैसे हैं? आप लोग अपना पढ़ाई अच्छे से कर रहे हैं ना? मैं जो पढ़ाती हूँ, उच्छे ध्यान से सुनिएगा और अच्छी तरह से याद कीजिएगा ठीक है बच्चो, आज हम लोग चेप्टर 5, पेज नमबर 23 संग्या पढ़ेंगे ठीक है बच्चो, आप लोग पेज नमबर 23 निकालेंगे संग्या संग्या किसे करते हैं? किसी व्यक्ति, प्रानी, वस्तु, अस्थान या भाव के नाम को संग्या करते हैं जैसे व्यक्ति, व्यक्ति का नाम हुआ महात्मा गांधी, मोहन, लक्ष्मी ये संग्या हुए प्रानी, कच्छुआ, कुट्टा, हाथी ये भी संग्या हुआ वस्तु, बाल्टी, घरी, कुर्सी ये वस्तु हो गया और अस्थान हुआ ताजमहल, कुतुम मिनार, लाल किला ये अस्थान हो गया, भाव, नटखट बच्चा, बुढ़ा व्यक्ति, सुन्दरपूल, ये भाव दर्साता है, ठीक है बच्चो, संग्या के भेद, संग्या के तीन भेद होते हैं, व्यक्ति वाचक संग्या, जिन सब्दों से किसी विश्यस व्यक्ति, विश्यस बस्तु या बिश्यस अस्थान का बौध होता है, वे व्यक्ति वाचक संग्या कहलाती हैं, जैसे नरिंद्र मोधी, गीता, रमाएन, कौलकटा, मुंबई, आदी, ठीक है बचा-चो, ये व्यक्ति का बोध कड़ाता है, इसे व्यक्ति वाचक संग्या कहते हैं, दूसरा नमर जाति गाए, पुस्तक, आदी ये जातिवातक संग्या हो गिया लड़का, सैनी, गाए ये जातिवाचक संग्या है भावाचक संग्या, जिन सब्दों में किसी भाव, गुन, दसा अवस्था का बोध होता है वे भावाचक संग्या कहलाती है जैसे सत्य, नय, इमांदारी, बुढ़ संग्या है चीक है बच्चों आगे हम लोग कल पढ़ेंगे संग्या थैंक यू